नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी ब्लाउज की फिटिंग और स्टिचिंग करना। तो देखिए यहाँ पे जब हम सिंपल ब्लाउज बनाते हैं तो उसको तो हम शोल्डर आगे और पीछे के दोनों जोड़ेंगे। जब हम डिजाइनर ब्लाउज बनाते हैं तो उसमें बहुत दिक्कत आती है कि हम इसको कैसे जोड़ें। तो देखिए जिन लोगों ने कमेंट की है कि डिजाइनर ब्लाउज को हमें कैसे बनाना है, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जैसे हमने आगे का पल्ला तैयार कर लिया, ये गले में पट्टी भी लगा ली, अस्तर वाली पट्टी लगाई है। अगर आप चाहें तो पाइपिंग भी लगा सकते हैं आगे की साइड। तो आगे का पूरा हमारा तैयार है। अब हमें पीछे का तैयार करना है। तो देखिए सबसे पहले जैसे हम पीछे डिजाइन बना रहे हैं, तो देखिए यहाँ पे अस्तर वाला ये हमारा जो कपड़ा है, तो यहाँ पे पहले मैंने इस पे सिलाई लगा ली पूरे पे। अच्छे से सिलाई लगाने के बाद अब हम इसमें बराबर करके बीच में एक निशान बनाएंगे। यहाँ पे हम ऐसे करके एक निशान बना लेंगे। अब इसके बाद हमें बुकरम लेनी है। तो देखिए जो जितना भी हमें लंबाई में गले को रखना है उसी के हिसाब से हमें बुकरम लेनी है। तो देखिए अब हम इसमें पीछे की साइड डिजाइन बनाएंगे और पूरे ब्लाउज को तैयार करके बताएंगे किस तरीके से हम इसको तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देखिए जैसे हमने बुकरम ली है तो इसकी जो गले की लंबाई है उसी के हिसाब से हमें लंबाई में बुकरम को लेना है। तो देखिए यहाँ पे हमारी बुकरम की जो लंबाई है वो 9 इंच की है और यहाँ पे चौड़ाई है वो 8 इंच है। तो बुकरम को हमें ऐसे करके डबल करके रखना है। अब यहाँ पे हम गले की चौड़ाई लेंगे 2.5 इंच, आधा इंच हमें यहाँ पे बुकरम रखना है। अब आधा इंच हम यहाँ पे रखेंगे पट्टी पे। अब हमें यहाँ पे ऐसे रखना है गले को। अब देखिए यहाँ पे मैंने ऊपर की साइड 1 इंच अस्तर बढ़ा लिया है। इसका भी कारण है, वो भी मैं आपको बताऊंगी कि मैंने ये बड़ा क्यों लिया है। अब यहाँ पे कट लगा लेंगे। अब ये दोनों कटों को हम बराबर मिलाएंगे। देखिए तो इसमें पहले हमें एक बीच में सिलाई लगानी है। अब इसके बाद बीच का जो कपड़ा है वो काट लेंगे।
अब यहाँ पे कैंची के कट लगा लेंगे। देखिए 1 इंच हमने कपड़ा इसलिए यहाँ पे ज़्यादा लिया था कि जब हम इसमें शोल्डर को जोड़ेंगे ना तो यहाँ पे मोटा हो जाता है, वो चीज़ नहीं रहेगी, इसमें बुकरम नहीं है ना, तो यहाँ पे हम सिलाई आराम से लगा लेंगे। तो देखिए शोल्डर को हमें ऐसे करके रखना है, इसके ऊपर इस तरीके से पट्टी हमारी बाहर ही रहेगी। अब देखिए दोनों साइड मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली। अब देखिए हमें एक गले को ऐसे करना है, तो यहाँ पे क्या है बुकरम है नहीं, तो ये आराम से गला हमारा अंदर की साइड जाएगा। और अब हम इस पे सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली शोल्डर के ऊपर। देखिए कितने सफाई से सिलाई आ गई है। और अब हम इसके ऊपर लेस लगाएंगे। तो यहाँ पे हमारा जो बीच का है इसको ऐसे रखेंगे। अब देखिए बीच में हमारा ये निशान है ना, यहाँ पे इसको हमें ऐसे करना है। अब पीछे की साइड देखिए हमने लेस भी लगा ली। अब हमें इसमें बाजू लगानी है। तो देखिए अस्तर वाली बाजू को कैसे तैयार किया जाता है तो वो बताऊंगी मैं आपको। सबसे पहले तो देखिए हमारी ये बाजू है, तो यहाँ पे जो चौड़ाई कम है बाजू की, तो हमने यहाँ पे टुकड़ा लगाया है। अब इसी तरीके से हमें अस्तर की साइड भी टुकड़ा लगाना पड़ेगा, क्योंकि अस्तर की भी चौड़ाई कपड़े की कम है। फिर हम इसको दोनों को बराबर करके ऐसे करके हमें इसको कटिंग भी करना है। देखिए छोटा बड़ा ना हो इस तरीके से।
तो देखिए यहाँ पे हम पहले अस्तर को नीचे रखेंगे और जो साड़ी का कपड़ा है उसको ऐसे रखना है इसके ऊपर। अब हमें पहले सिलाई लगानी है नीचे की साइड, जो बाजू की मोरी है वहाँ पे। अब देखिए सिलाई लगाने के बाद अब हम इसके ऊपर अच्छे से सिलाई लगाएंगे। जो बाजू है ना उसके ऊपर हमें अच्छे से सिलाई लगानी है पहले। तो देखिए अब हम साड़ी का जो कपड़ा है उसके बराबर कटिंग करेंगे अस्तर की। अब देखिए अस्तर की बाजू को कैसे तैयार किया जाता है, तो वो इस तरीके से तैयार किया जाता है। अब देखिए फिर एक बार हम इसको नापेंगे, कहीं छोटा बड़ा तो नहीं, यहाँ पे ऐसे रखना है हमें। अब दूसरी बाजू को भी इसी तरीके से तैयार करेंगे। अब इसको ऐसे रखना है। अब देखिए दोनों बाजू को हम एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और फिर इसको नापेंगे, कहीं हमारी बाजू छोटी बड़ी तो नहीं। इस तरीके से अस्तर वाली जो बाजू होती है ना उसे हमें ऐसे ही तैयार करना है। कहीं पे भी हमें लगेगा छोटा बड़ा उसको हम बराबर करेंगे। ठीक है, अब ये बाजू हमारी तैयार हो गई। अब हमें एक बात ध्यान रखना है, देखिए यहाँ पे जोड़ लगा हुआ है ना, तो इसको हमें पीछे की साइड रखना है। तो इसको हमें ऐसे देखना है कि ये जोड़ हमारा पीछे की साइड आए। तो सबसे पहले हम आरोमल के ऊपर बाजू को रखेंगे और नापेंगे इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे बाजू की चौड़ाई बराबर है। अब इसको लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें ज़्यादा नहीं, आधा आधा इंच का कपड़ा दबाते हुए। तो देखिए अगर आप इस ब्लाउज की कटिंग सीखना चाहते हैं तो आप प्लीज़ चैनल में देख लें। अगर आप पे प्लेट डालना नहीं आता, टक्स डालना नहीं आता, तीरा लगाना नहीं आता, आगे का पल्लर तैयार करना नहीं आता है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके उस वीडियो को देख लें। तो देखिए मैंने बहुत ही आसान और सरल तरीके से इसकी कटिंग बताई है, तो प्लीज आप हमारे चैनल में इस ब्लाउज की कटिंग जरूर देखें। अगर आपको हमारी कटिंग अच्छी लगे तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। तो देखिए सबसे पहले हमें आरोमल के ऊपर बाजू को रख के और आधा आधा इंच का कपड़ा दबाते हुए सिलाई लगानी है एकदम बराबर। इसमें हमें कम ज्यादा नहीं करना है, इस तरीके से कहीं कम कहीं ज्यादा नहीं, एक बराबर सिलाई। तो देखिए हमारे यहाँ पे बाजू लग गई। अब हमें एक पहले सिलाई लगानी है सिंपल सी, इससे क्या है दोनों पल्लर बराबर जुड़ जाएं। एक सिलाई पहले हमें सिंपल सी लगानी है। अब जैसे हमारी मोहरी है यहाँ पे 14 इंच, तो 7 इंच पे हम ये निशान लगाएंगे इस तरीके से। अब देखिए जैसे हमारी यहाँ पे चेस्ट है 36, तो हम 9 इंच पे इस तरीके से खींचेंगे। देखिए ऐसे 9 इंच पे हमें निशान लगाना है फिटिंग का। फिर भी हम इसको आधा इंच ढीला ही रखेंगे, देखिए क्योंकि हमें आधा इंच ढीला रखना है। 36 चेस्ट है तो हमने 9 इंच पे तो निशान लगाया, लेकिन आधा इंच की दूरी हमें रखनी है कि थोड़ा ढीला ही रखना है, क्योंकि जब भी हम फिटिंग का नाप लेते हैं उससे हमें आधा इंच ढीला ही रखना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने सिलाई लगा ली। अब दूसरी साइड भी इसी तरीके से सिलाई लगाएंगे, फिर कमर का नाप लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम बाजू को ऐसे करके रखना है हमें इस तरीके से, और फिटिंग की सिलाई लगानी है ऐसे। जो दूसरी वाली बाजू है ऐसे रखना है हमें, इसी के बराबर सिलाई लगानी है। अब देखिए यहाँ पे भी हमने जितना कपड़ा दबाया है ऐसे रखना है देखिए, और इसके यहाँ पे जो सिलाई आई है देखिए इस तरीके से हम निशान लगा लेंगे। ये दूसरा निशान है जो हमारा, जैसे हमने पहली पल्लर पे सिलाई लगाई है उसी के बराबर सिलाई लगानी है हमें, जब ही हमारी फिटिंग बराबर आएगी।
अब इसके बाद हम अपनी कमर का नाप लेंगे। देखिए तो यहाँ पे हमें पहले पीछे की जो प्लेट है वो भी डालनी है। तो पीछे की साइड हम देखिए ऐसे करके निशान लगा लेंगे। अगर आप पे निशान लगाना नहीं आता है तो आप इस तरीके से निशान लगा सकती हैं। यहाँ पे हम 5 इंच पे निशान लगाएंगे प्लेट का और इसकी लंबाई रखेंगे हम 4 इंच, लंबाई ज़्यादा नहीं रखनी है। अब देखिए यहाँ पे हम प्लेट की बात करें तो आप इसको डबल करके आधा इंच भी ले सकते हैं और 1 इंच भी ले सकते हैं। देखिए जो फिटिंग की बात है वो मैं आपको बता रही हूँ, वो आपके ऊपर है, आपका कपड़ा कितना है। अगर आप पे कम कपड़ा है कमर का तो आप आधा इंच का भी सिलाई लगा सकते हैं। अगर आप पे कपड़ा ज़्यादा है, कमर आपकी पतली है, तो आप यहाँ पे 1 इंच पे भी सिलाई लगा सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमें पीछे की साइड प्लेटें डालनी है। अब देखिए कमर का नाप कैसे लेंगे, हमें यहाँ पे जो काज वाली पट्टी है इसको छोड़ना है। काज वाली पट्टी को हम ऐसे छोड़ देंगे और ऐसे करके खींच के ब्लाउज को खींचना है। इस तरीके से हमें कमर का उसका नाप लेना है। देखिए इस तरीके से। और यहाँ पे देखिए हमारी जैसे कमर है 32, तो यहाँ पे ये 33 इंच हो रहा है, तो 1 इंच और दबाएंगे हम। तो देखिए कैसे दबाना है हमें, ऐसे रखना है हमें इस तरीके से, यहाँ पे ऐसे, और इसको देखिए ऐसे लेके जाना है इस तरीके से। तो एक कमर हमारी बराबर हो जाएगी। जितना भी कपड़ा दबाना है, जो ज्यादा है वो दबाना है, तो इस तरीके से हम दबा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरा पूरा ब्लाउज कंप्लीट हो गया है। तो जब भी आप कोई भी डिजाइन बनाना चाहें तो इस तरीके से पहले आपको पीछे की डिजाइन बनानी है, आगे का पल्ला तैयार करना है, उसके बाद आपको फिटिंग की सिलाई लगानी है। तो देखिए अगर आप पे बाजू का कपड़ा कम है तो किस तरीके से उसकी बाजू बनाई जाती है, तो उसको आप देख लें चैनल में, उसको आप जरूर देखें चैनल में, क्योंकि कभी-कभी आपने देखा होगा कपड़ा हमारा कम है और हमें बाजू हैवी निकालनी है, तो किस तरीके से हम निकालेंगे। और यहाँ पे आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, बताते नहीं है कि मैं आपको क्या सिखाऊं। तो प्लीज जो भी आप कुछ सीखना चाहते हैं तो वो मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप क्या सीखना चाहते हैं। जैसे किसी ने बोला कि हमें फिटिंग और डिजाइन है जो पीछे की वो बताइए, तो देखिए आप लोगों के कहने पे मैंने ये वीडियो बनाया है। तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, प्लीज मुझे सपोर्ट कीजिए। यहाँ पे आप प्रेस जरूर लगाएं, जो भी झोल झाल होती है वो प्रेस से हमारा ब्लाउज एकदम अच्छा लगता है, सफाई भी आ जाती है। तो प्रेस लगाना ना भूलें। जो भी नए लोग हैं वो हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे क्या है, आने वाली जो नई वीडियो है उनका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।